हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है अपने ही चैनल GK Madhika पर। दोस्तों, आज हम लोग Edu Teria बुक से बिहार एसएससी सीजीएल के लिए Practice Set 06 देखेंगे। और दोस्तों, आप लोग को इस चैनल पे तीन बुक से रेगुलर Practice Set कराया जा रहा है, Platform, Edu Teria और Unique book. ये तीन बुक से आप लोग को डेली Practice Set इस चैनल पर कराया जा रहा है। तो अगर आप लोग इस चैनल पे नहीं जुटे हैं तो चैनल पे जुड़ जाइए और डेली Practice Set करिए, जिससे आप लोग को काफ़ी फ़ायदा होगा। ठीक है, और दोस्तों वीडियो को पूरा देखिएगा तभी फ़ायदा होगा, तो वीडियो पूरा देखिएगा। चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं पहले प्रश्न से। तो दोस्तों पहला प्रश्न है, पहला प्रश्न है, हाल ही में ऑस्ट्रेलिया के नए प्रधानमंत्री के रूप में किसे चुना गया है? ऑस्ट्रेलिया के नए प्रधानमंत्री के रूप में किसे चुना गया है? एंथनी अल्बनीस को। इसका राइट आंसर बी हो जाएगा। अगला प्रश्न है, ईज ऑफ डूइंग बिजनेस नामक रिपोर्ट को जारी नहीं किए जाने का फैसला किया गया है। यह रिपोर्ट कौन सी संस्था द्वारा जारी किया जाता है? कौन सी संस्था द्वारा जारी किया जा, जाता है? विश्व बैंक के द्वारा। तो इसका राइट आंसर ए हो जाएगा। ठीक है, अगला प्रश्न देखते हैं, निम्न में से किस प्राचित मुद्रा या आधार मुद्रा रिजर्व मनी और बेस मनी कहा जाता है? प्राचित मुद्रा या आधार मुद्रा कहा जाता है, किसे कहा जाता है? एम ओ। तो इसका राइट आंसर ए हो जाएगा। ठीक है, और दोस्तों एम वन को संकीर्ण मुद्रा कहा जाता है और एम थ्री को व्यापक मुद्रा कहा जाता है। ठीक है, अगला प्रश्न है, माध्यम भोजन योजना मिड डे मील स्कीम की शुरुआत किस वर्ष की गई थी? मिड डे मील स्कीम की शुरुआत किस वर्ष की गई थी? उन्नीस सौ पंचानवे में। इसका राइट आंसर बी हो जाएगा। ठीक है, अगला प्रश्न देखते हैं, आज़ादी का अमृत महोत्सव अधिकृत रूप से कब प्रारंभ किया गया? आज़ादी की अमृत महोत्सव अधिकृत रूप से कब प्रारंभ किया गया? बारह मार्च दो हज़ार इक्कीस को। इसका राइट आंसर बी हो जाएगा। ठीक है, विश्व बैंक ने भारत की अर्थव्यवस्था दो हज़ार बाईस में कितने प्रतिशत दर बढ़ने का अनुमान लगाया है? विश्व बैंक भारत की अर्थव्यवस्था दो हज़ार बाईस में कितने प्रतिशत दर बढ़ने की अनुमान लगाया है? सेवन पॉइंट फाइव प्रतिशत। इसका राइट आंसर बी हो जाएगा। ठीक है, अगला प्रश्न देखते हैं, निम्न में से कौन सा महिला खिलाड़ी कौन से महिला खिलाड़ी टेस्ट मैच की दोनों पारियों में अर्धशतक बनाने वाली पहली भारतीय एवं दुनिया की चौथी बल्लेबाज बन गई है? शेफाली वर्मा। इसका राइट आंसर डी हो जाएगा। ठीक है, हाल ही में किस अफ्रीकी देश में दस सौ अंठानवे कैरेट की दुनिया के तीसरे सबसे बड़े डायमंड की खोज की गई है? बोत्सवाना। इसका राइट आंसर बी हो जाएगा। ठीक है, अगला प्रश्न देखते हैं, भारत का पहला कौन सा राज्य या केंद्र शासित प्रदेश टीबी मुक्त घोषित किया गया है? कौन सा राज्य या केंद्र शासित प्रदेश टीबी मुक्त घोषित किया गया है? लक्षद्वीप। इसका राइट आंसर सी हो जाएगा। निम्न में से किस राज्य सरकार ने जहां वोट वहां वैक्सीनेशन अभियान शुरू की है? तो किस राज्य सरकार ने जहां वोट जहां वैक्सीनेशन अभियान शुरुआत की है? दिल्ली। इसका राइट आंसर सी हो जाएगा। ठीक है, अगला प्रश्न देखते हैं, दोस्तों प्रश्न है, भारत सरकार ने किस समिति की सिफारिश पर लोकसभा और राज्यसभा टीवी चैनल की विलय किया गया है? किस समिति के सिफारिश पर लोकसभा और राज्यसभा टीवी चैनल को विलय किया गया है? सूर्य प्रकाश समिति। इसका राइट आंसर बी हो जाएगा। विश्व शरणार्थी दिवस निम्न में से किस दिन मनाया जाता है? विश्व शरणार्थी दिवस निम्न निम्न में से किस दिन मनाया जाता है? 20 जून को। इसका राइट आंसर सी हो जाएगा। ठीक है, अगला प्रश्न देखते हैं। निम्न में से किस बॉक्सर एवं उन्नीस सौ अंठानवे एशियाई खेलों के स्वर्ण पदक विजेता का निधन हो गया है? किस अंतर्राष्ट्रीय बॉक्सर एवं उन्नीस सौ अंठानवे एशियाई खेलों के स्वर्ण पदक विजेता का निधन हो गया है? डिंको सिंह। इसका राइट आंसर बी हो जाएगा। भारत और बांग्लादेश के मध्य स्थित मैत्री सेतु का निर्माण किस नदी पर किया गया है? भारत और बांग्लादेश के मध्य स्थित मैत्री सेतु का निर्माण किस नदी पर किया गया है? फेनी नदी पर। इसका राइट आंसर डी हो जाएगा। ठीक है, अगला प्रश्न देखते हैं। किस समूह के पौधे को आमतौर पर शैवाल कहा जाता है? किस समूह के पौधे को आमतौर पर शैवाल कहा जाता है? थैलोफाइटा। इसका राइट आंसर ए हो जाएगा। आगे देखते हैं। मानव पाचन तंत्र में किससे पित्त का स्राव होता है? मानव पाचन तंत्र में किससे पित्त रस का स्राव होता है? अकृत। इसका राइट आंसर डी हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन सा मानवों में पुरुष प्रजनन प्रणाली का हिस्सा नहीं है? कौन सा मानवों में पुरुष प्रजनन का प्रजनन प्रणाली का हिस्सा नहीं है? अंडाशय। इसका राइट आंसर डी हो जाएगा। ठीक है, अगला प्रश्न देखते हैं। एक व्यक्ति में तंत्रिका कोशिका कितने सेंटीमीटर तक लंबी हो सकती है? एक व्यक्ति में तंत्रिका कोशिका कितने सेंटीमीटर तक लंबी हो सकती है? सौ सेंटीमीटर तक लंबी हो सकती है। इसका राइट आंसर सी हो जाएगा। निम्नलिखित में से किसे मास्टर ग्रंथि के रूप में जाना जाता है? किसे मास्टर ग्रंथि के रूप में जाना जाता है? पीयूष ग्रंथि। इसका राइट आंसर ए हो जाएगा। ठीक है, अगला प्रश्न देखते हैं। रुधिर में किसका मात्रा अधिक होने से मधुमेह कहा जाता है? यानी मधुमेह रोग होता है तो ग्लूकोज की मात्रा अधिक होने से मधुमेह रोग होता है, यानी मधुमेह कहा जाता है। सी आंसर हो जाएगा। ठीक है, अर्धसूत्री विभाजन का खोज सर्वप्रथम किसने किया? अर्धसूत्री विभाजन का खोज सर्वप्रथम किसने किया? बीजमैन ने। इसका राइट आंसर सी हो जाएगा। ठीक है, आगे देखते हैं। एपला नामक विष निम्न में से किसे बनते हैं? किससे बनते हैं? एपला नामक विष जो है निम्न में से किससे बनते हैं? कवक से। इसका राइट आंसर सी हो जाएगा। निम्न में से किस हार्मोन को दुग्धजनक हार्मोन कहते हैं? दुग्धजनक हार्मोन कहते हैं एल टी एच को। इसका राइट आंसर बी हो जाएगा। ठीक है, अगला प्रश्न देखते हैं।
श्वसन के संबंध में कौन सा कथन सत्य है? श्वसन के संबंध में कौन सा कथन सत्य है? श्वसन एक अपचयी क्रिया है, ये सही है। श्वसन का नियंत्रण मस्तिष्क के मेडुला ऑब्लांगेटा भाग से किया जाता है, ये भी सही है। श्वसन एक उपचायी क्रिया है, ये गलत है। तो एक और दो क्या है, दोनों सही है, ठीक है, तो ऑप्शन ए सही हो जाएगा। आगे देखते हैं, स्थिर या गति अवस्था में परिवर्तन की प्रतिरोध करने की एक वस्तु को प्रवृत्ति कहा जाता है, क्या कहा जाता है? जड़त्व कहा जाता है। इसका राइट आंसर ए हो जाएगा। एक पिकोमीटर किसके बराबर होता है? तो एक पिकोमीटर दस पर पावर माइनस बारह मीटर के बराबर होता है, बी इसका आंसर हो जाएगा, ठीक है। आगे देखते हैं, गैल्वेनोमीटर प्रयुक्त होता है, गैल्वेनोमीटर प्रयुक्त होता है विद्युत धारा की दिशा ज्ञात करने में, इसका राइट आंसर सी हो जाएगा। घर्षण बल कार्य करता है, घर्षण बल कार्य करता है बल की दिशा के विपरीत कार्य करता है, इसका राइट आंसर सी हो जाएगा, ठीक है। आगे देखते हैं, एक संपीड़ित स्प्रिंग में कौन सा ऊर्जा होता है? एक संपीड़ित स्प्रिंग में कौन सा ऊर्जा होता है? स्थितिज ऊर्जा होता है, इसका राइट आंसर ए हो जाएगा। एक गेंद को 20 मीटर पर सेकंड वेग से वेग के साथ ऊर्ध्वाधर फेंका जाता है, तीन सेकंड बाद इसका विस्थापन का मान क्या होगा यदि जी का मान 9.8 या 10 मीटर पर सेकंड स्क्वायर है, ठीक है। तो क्वेश्चन बोल रहा है, क्या बोल रहा है कि 20 मीटर पर सेकंड के वेग से एक गेंद को जो है ऊपर फेंका जा रहा है, ऊर्ध्वाधर फेंका जा रहा है, तीन सेकंड के बाद विस्थापन का, का मान क्या होगा, यानी विस्थापन निकालना है, विस्थापन का वैल्यू, ठीक है। यानी इसका फॉर्मूला होता है दोस्तों एस बराबर, यदि एस बराबर U T plus half A T square, लेकिन दोस्तों यहाँ पर माइनस लेंगे क्योंकि वस्तु ऊपर फेंका जा रहा है, तो यहाँ पर minus half G T square, ठीक है, हाफ जी टी स्क्वायर। यदि ऊपर से नीचे फेंका जाता है तो यहाँ पर प्लस लेते हैं, लेकिन वस्तु नीचे से ऊपर फेंका जा रहा है तो यहाँ पर माइनस लेंगे, ठीक है। अब यू क्या है, प्रारंभिक वेग है, टी समय है, जी जी दोस्तों ग्रेविटेशनल गुरुत्वीय त्वरण है, ठीक है, और टी समय है। तो आपको एस का वैल्यू निकालना है, यू का वैल्यू मालूम है, यू बीस है, प्रारंभिक वेग बीस है, तो बीस, टी का वैल्यू तीन है, माइनस हाफ जी का वैल्यू लेंगे दस लेंगे तो दस और गुने टी तीन का स्क्वायर नौ हो जाएगा, दो पच्चे दस, साठ माइनस नौ पच्चे पैंतालीस हो जाएगा, कितना हो जाएगा घट के पंद्रह मीटर हो जाएगा आंसर, यानी विस्थापन का मान पंद्रह मीटर होगा, इसका राइट आंसर ए हो जाएगा, ठीक है। आगे देखते हैं, क्वेश्चन है निम्नलिखित में से कौन सा घटक एक चालक के प्रतिरोध को प्रभावित नहीं करता है? कौन सा घटक जो है एक चालक के प्रतिरोध को प्रभावित नहीं करता है? दबाव, तो इसका राइट आंसर बी हो जाएगा। दोस्तों चालक प्रतिरोध पर प्रभावित करता है पदार्थ की प्रकृति पर, चालक की लंबाई पर, अनुप्रस्थ काट के क्षेत्रफल पर और टेम्परेचर पर भी निर्भर करता है, ठीक है। तो तीनों पर निर्भर करता है, लेकिन दबाव यानी प्रेशर पर निर्भर नहीं करता है, तो यही आंसर हो जाएगा। निम्न में से विद्युत परिपथ में समांतर जोड़ा जाता है, समांतर जोड़ा जाता है वोल्ट मीटर को, इसका राइट आंसर बी हो जाएगा, ठीक है। आगे देखते हैं, प्रथम मगध साम्राज्य का उत्कर्ष किस शताब्दी में हुआ था? प्रथम मगध साम्राज्य का उत्कर्ष किस शताब्दी में हुआ था? छठवीं शताब्दी ईसा पूर्व में। इसका राइट आंसर बी हो जाएगा। गुप्त काल में भूमि राजस्व की दर क्या थी? गुप्त काल में भूमि राजस्व दर की राजस्व की दर क्या थी? 1.6 भाग। इसका राइट आंसर सी हो जाएगा। ठीक है, अगला प्रश्न देखते हैं। चंपारण आंदोलन से निम्नलिखित में से कौन संबंधित नहीं है? चंपारण आंदोलन से निम्नलिखित में से कौन संबंधित नहीं है? जयप्रकाश नारायण। दोस्तों जयप्रकाश नारायण भारत छोड़ो आंदोलन से संबंध थे, संबंधित थे। ठीक है, बाकी सब क्या है? चंपारण से आंदोलन से संबंधित है। अगला प्रश्न देखते हैं। बेगूसराय में चौकीदार कर के विरोध आंदोलन निम्नलिखित में से किस आंदोलन का हिस्सा था? बेगूसराय चौकीदार कर के विरोध में आंदोलन जो है निम्नलिखित में से किस आंदोलन का हिस्सा था? सविनय अवज्ञा आंदोलन। इसका राइट आंसर सी हो जाएगा। ठीक है, अगला प्रश्न देखते हैं। स्वराज आम जनता के लिए होना चाहिए, केवल खास वर्गों के लिए नहीं, यह कथन किसका है? यह कथन किसका है? सी राजा गोपालचार्य का। इसका राइट आंसर बी हो जाएगा। ठीक है, अगस्त 1932 ईस्वी के रैमजे मैकडोनाल्ड के सांप्रदायिक पंचायत के द्वारा पहली बार निम्न में से किसके लिए एक पृथक निर्वाचन समूह बनाया गया था? किसके लिए एक पृथक निर्वाचन समूह बनाया गया था? अछूतों के लिए। इसका राइट आंसर बी हो जाएगा। ठीक है, अगला प्रश्न देखते हैं। हड़प्पा स्थलों से मिले अनाजों में बाजरे के दाने निम्न में से किस स्थल से प्राप्त होता है? हड़प्पा स्थलों से मिले अनाजों में बाजरे के दाने निम्न में से किस स्थल से प्राप्त हो प्राप्त हुए? गुजरात से। इसका राइट आंसर ए हो जाएगा। सैंधव स्थलों में रंगपुर निम्नलिखित में से किस नदी पर है? रंगपुर जो है निम्नलिखित में से किस नदी पर है? मादर। इसका राइट आंसर सी हो जाएगा। ठीक है, अगला प्रश्न देखते हैं। ऋग्वैदिक कालीन नदियों में अस्किनी निम्नलिखित में से किस नदी पर प्राचीनतम नाम है? किस नदी का प्राचीनतम नाम है? ऋग्वैदिक कालीन नदियों में अस्किनी निम्नलिखित में से किस नदी का प्राचीनतम नाम है? तो दोस्तों चिनाब। इसका राइट आंसर बी हो जाएगा। पुनर्जागरण काल में चित्रकला का जनक किसे माना जाता है? पुनर्जागरण काल में चित्रकला का जनक किसे माना जाता है? जियाटो। इसका राइट आंसर बी हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं। भारत में राज्य विधान पालिकाओं का उच्च सदन कौन सा है? भारत में राज्य विधान पालिकाओं का उच्च सदन कौन सा है? विधान पालिका परिषद। इसका राइट आंसर सी हो जाएगा। उच्चतम न्यायालय में न्यायाधीशों की संख्या की वृद्धि करने की शक्ति किसके पास है? उच्चतम न्यायालय में न्यायाधीशों की संख्या वृद्धि करने की शक्ति किसके पास है? संसद के पास। इसका राइट आंसर डी हो जाएगा। ठीक है, अगला प्रश्न देखते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा विषय पंचायती राज संस्थाओं की शक्तियों के अंतर्गत नहीं आता है? कौन से विषय जो है पंचायती राज संस्थाओं की शक्तियों के अंतर्गत नहीं आता है? न्यायिक पुनर्वीक्षण। इसका राइट आंसर बी हो जाएगा। आगे देखते हैं।
भारतीय राजनीतिक व्यवस्था में कार्यपालिका किसके अधीन रहकर कार्य करता है? भारतीय राजनीतिक व्यवस्था में कार्यपालिका किसके अधीन रहकर कार्य करता है? विधानपालिका के अधीन रहकर कार्य करता है। इसका राइट आंसर बी हो जाएगा। कानूनी विषयों पर राज्य सरकार को कौन परामर्श देता है? कानूनी विषयों पर राज्य सरकार को कौन परामर्श देता है? महाधिवक्ता यानी एडवोकेट जनरल। इसका राइट आंसर बी हो जाएगा। ठीक है, अगला प्रश्न देखते हैं। भारतीय संविधान के किसके अंतर्गत पंचायती राज प्रणाली की व्यवस्था की गई है? भारतीय संविधान में किसके अंतर्गत पंचायती राज प्रणाली की व्यवस्था की गई है? राज्य के नीति निर्देशक तत्व। तो इसका राइट आंसर बी हो जाएगा। आगे देखते हैं। एक नया राज्य बनाने में संवैधानिक संशोधन के लिए कैसा बहुमत चाहिए? एक नया राज्य बनाने के लिए संवैधानिक संशोधन के लिए कैसा बहुमत चाहिए? साधारण बहुमत चाहिए। इसका राइट आंसर ए हो जाएगा। ठीक है, अगला प्रश्न देखते हैं। भारत में ब्लॉक स्तर पर बनी पंचायती समिति केवल है। भारत में ब्लॉक स्तर पर बनी पंचायत समिति केवल है समन्वय एवं पर्यवेक्षी पदाधिकारी प्राधिकारी। इसका राइट आंसर सी हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन सा अफ्रीका महाद्वीप का सबसे ऊंचा शिखर है? कौन सा अफ्रीका महाद्वीप का सबसे ऊंचा शिखर है? माउंट किलिमंजारो। इसका राइट आंसर डी हो जाएगा। ठीक है, अगला प्रश्न देखते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा बाल्कन राज्यों में शामिल नहीं है? कौन सा बाल्कन राज्यों में शामिल नहीं है? इटली। इसका राइट आंसर ए हो जाएगा। जब द्रवित मैग्मा ठंडा होकर ठोस हो जाता है तब इस प्रकार बने शैल को क्या कहा जाता है? जब द्रवित मैग्मा ठंडा होकर ठोस हो जाता है तब इस प्रकार बने शैल को क्या कहा जाता है? आग्नेय शैल। इसका राइट आंसर सी हो जाएगा। ठीक है, अगला प्रश्न देखते हैं। बृहद ज्वार आने की सही स्थिति क्या है? बृहद ज्वार आने की सही स्थिति क्या है? जब सूर्य, चंद्रमा और तथा पृथ्वी एक सीधी में हो, सीधी में होते हैं। तो इसका राइट आंसर बी हो जाएगा। मौसम से संबंधित सभी घटनाएं जैसे वर्षा, कोहरा एवं ओलावर्षण वायुमंडल की किस परत में होती है? तो किस परत में होती है? क्षोभ मंडल में। इसका राइट आंसर ए हो जाएगा। ठीक है, अगला प्रश्न देखते हैं। प्रेरी घास का मैदान संबंधित है। प्रेरी जो है घास का मैदान किससे संबंधित है? उत्तरी अमेरिका के शीतोष्ण घास स्थल से। इसका राइट आंसर डी हो जाएगा। भारत में मृदा का सबसे व्यापक एवं सर्वाधिक उपजाऊ प्रकार कौन सा है? भारत में मृदा का सबसे व्यापक एवं सर्वाधिक उपजाऊ प्रकार कौन सा है? जलोढ़ मृदा। इसका राइट आंसर डी हो जाएगा। ठीक है, अगला प्रश्न देखते हैं। हिमालय पर्वत श्रृंखला की किन दो श्रेणियों के बीच सिंधु नदी अपवाहित होती है? हिमालय पर्वत श्रृंखला के किन दो श्रेणियों के बीच सिंधु नदी अपवाहित होती है? लद्दाख और जास्कर। इसका राइट आंसर बी हो जाएगा। पित्तल किसकी मौजूदगी में निरंतर रहने से वायु में रंगहीन हो जाता है? पित्तल किसकी मौजूदगी में निरंतर रहने से वायु में रंगहीन हो जाता है? हाइड्रोजन सल्फाइड। इसका राइट आंसर ये हो जाएगा। ठीक है, आगे देखते हैं।
निम्नलिखित में से किसे निम्नलिखित में से किसे पिक्रिक अम्ल भी कहा जाता है? किसे पिक्रिक अम्ल भी कहा जाता है? ट्राईनाइट्रोफिनॉल टीएनपी को। तो इसका राइट आंसर बी हो जाएगा। धूप चश्मे के लेंस में किस कांच का प्रयोग किया जाता है? धूप चश्मे के लेंस में किस कांच का प्रयोग किया जाता है? क्रुक्स कांच का। इसका राइट आंसर डी हो जाएगा। ठीक है, अगला प्रश्न देखते हैं। गैसीय तत्वों में सबसे भारी कौन है? गैसीय तत्वों में सबसे भारी कौन है? रेडॉन। इसका राइट आंसर बी हो जाएगा। अल्कोहल से ईथर बनाने की विधि में उत्प्रेरक के रूप में निम्न में से किसका प्रयोग किया जाता है? अल्कोहल से ईथर बनाने की विधि में उत्प्रेरक के रूप में निम्न में से किसका प्रयोग किया जाता है? गर्म एल्युमिना, गर्म एलुमिना। इसका राइट आंसर बी हो जाएगा। ठीक है, अगला प्रश्न देखते हैं। धुआं निम्नलिखित में से किस प्रकार के विलयन का उदाहरण है? धुआं निम्नलिखित में से किस प्रकार के विलयन का उदाहरण है? गैस में ठोस का। इसका राइट आंसर ए हो जाएगा। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से ऑक्सीकारक और अवकारक दोनों गैस दोनों जैसा आचरण कौन पदार्थ करने वाला पदार्थ नहीं है? निम्नलिखित में से ऑक्सीकारक एवं अवकारक दोनों जैसा आचरण करने वाला पदार्थ नहीं है। H N O three, option B सही हो जाएगा। ठीक है, आगे देखते हैं। अंतर्राष्ट्रीय दूरसंचार संघ का मुख्यालय कहाँ है? अंतर्राष्ट्रीय दूरसंचार संघ का मुख्यालय कहाँ है? जेनेवा में। इसका राइट आंसर डी हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं, संयुक्त राष्ट्र संघ के सचिवालय के महासचिव को नियुक्ति कितने वर्षों के लिए की जाती है? संयुक्त राष्ट्र संघ के सचिवालय के महासचिव की नियुक्ति कितने वर्षों के लिए की जाती है? पाँच वर्षों के लिए की जाती है। इसका राइट आंसर सी हो जाएगा। ठीक है, अगला प्रश्न देखते हैं। ओपेरा हाउस, ओपेरा हाउस किस देश का राष्ट्रीय स्मारक है? ओपेरा हाउस किस देश की राष्ट्रीय स्मारक है? ऑस्ट्रेलिया। इसका राइट आंसर सी हो जाएगा। विश्व रक्तदान दिवस कब मनाया जाता है? विश्व रक्तदान दिवस कब मनाया जाता है? तो चौदह जून को विश्व रक्तदान दिवस मनाया जाता है। इक्कीस जून को अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस मनाया जाता है। सत्रह अप्रैल को दोस्तों क्या मनाया जाता है? तो सत्रह अप्रैल को विश्व दूरसंचार दिवस मनाया जाता है और सात अप्रैल को विश्व स्वास्थ्य दिवस मनाया जाता है। ठीक है, तो सभी को याद रखिएगा। अगला प्रश्न देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा सितार वाद्य यंत्र वादक से संबंधित है? सितार वाद्य यंत्र से संबंधित है पंडित रविशंकर। इसका राइट आंसर ए हो जाएगा। जाकिर हुसैन जो है तबला से संबंधित रखते हैं। हरिप्रसाद चौरसिया बांसुरी से है। हरिप्रसाद चौरसिया जो है बांसुरी से है। अहमद अली खां सरोद वाद्य यंत्र से संबंधित है। ठीक है, अगला प्रश्न है, किस प्रकार के वन प्रदेश को विश्व का फलोधान कहा जाता है, यानी फलोधान कहते हैं? तो दोस्तों भूमध्य सागरीय वन। इसका राइट आंसर डी हो जाएगा। ठीक है, अगला प्रश्न देखते हैं।
आर्किड एवं ब्रोमिलाइड जैसे परजीवी पौधे किस प्रकार के वन में उगते हैं? आर्किड एवं ब्रोमिलाइड जैसे परजीवी पौधे के किस प्रकार के वन में उगते हैं? वर्षा वन में। इसका राइट आंसर ए हो जाएगा। वन वनस्पति जो मनुष्य की सहायता के बिना अपने आप पैदा होती है और लंबे समय तक बिना किसी मानवीय हस्तक्षेप के उगती है, इस प्रकार के वनस्पति को क्या कहा जाता है? तो क्या कहा जाता है? अच्छत वनस्पति। इसका राइट आंसर सी हो जाएगा। ठीक है, अगला प्रश्न देखते हैं। सूर सरोवर पक्षी विहार कहाँ है? सूर सरोवर पक्षी विहार कहाँ है? आगरा में है। इसका राइट आंसर ए हो जाएगा। सूर सरोवर सूर सरोवर पक्षी विहार जो है आगरा में है। ठीक है, अगला प्रश्न है, इंदिरा गांधी अभ्यारण्य किस राज्य में स्थित है? इंदिरा गांधी अभ्यारण्य किस राज्य में स्थित है? तमिलनाडु राज्य में स्थित है। इसका राइट आंसर डी हो जाएगा। तो दोस्तों आज की वीडियो यहीं तक रहने देते हैं, फिर मिलेंगे अगले वीडियो में नए सेट के साथ। अगर वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करिएगा और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा लीजिएगा। जय हिंद।